नमस्कार साथियों, the nursing academy YouTube channel पर मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक नई वैकेंसी, एक नए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के साथ मैं आया हूं आप लोगों के समक्ष। आप यहां पर देख सकते हैं government of NCT of Delhi, Delhi subordinate services selection board. तो दिल्ली सर्विसेज Selection Board जो दिल्ली का है उसके लेटर नंबर आप देख सकते हैं 2792, दिनांक 10/11/2023, 10 नवंबर 2023 के तहत वैकेंसी नोटिस निकाला गया है, जिनका ADVERTISEMENT NO है three oblique two thousand twenty three. इसमें इन्होंने पहले ही इंस्ट्रक्शंस दे दिया है, only online applications will be accepted. केवल ऑनलाइन मोड से ही जो एप्लीकेशन रिसीव होंगे उसी को एक्सेप्ट किया जाएगा। अदर मोड से जो एप्लीकेशन भेजे जाएंगे थ्रू ऑफलाइन या थ्रू दूसरे माध्यम से, उसको स्ट्रिक्टली रिजेक्ट कर दिया जाएगा और उसको कोई रिगार्ड नहीं दिया जाएगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। मीन्स जो एप्लीकेशन है, ये जो पोस्ट है नर्सिंग अफसर का, नर्सिंग ग्रेड 1 का, वो ऑनलाइन मोड के माध्यम से आपको अप्लाई करना है। तो इसके तहत बहुत सारी वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, बहुत सारे पोस्ट निकाले गए हैं। मैं नर्सिंग अफसर, नर्सिंग ग्रेड 1 जो पोस्ट है उसके बारे में बात करेंगे। तो बात करने से पहले हम चर्चा करेंगे उसके बारे में कि आपका स्टार्टिंग डेट क्या है, closing date क्या है, आपको अप्लाई कैसे करना है, क्या-क्या क्राइटेरिया है, क्या आपका एजुकेशनल qualification चाहिए, आपको फी पेमेंट कैसे करना है, ये ए टू जेड जितने भी ये सब टॉपिक्स हैं हम इसको कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं video. दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एप्लीकेशन का ओपनिंग डेट है वो 21/11/2023, 21 नवंबर 2023 से आरंभ हो चुका है और लास्ट डेट है बीस बारह, बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे पोस्ट हैं। तो आइए हम डायरेक्ट चलते हैं आपके नर्सिंग अफसर पोस्ट के लिए। यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर 19 पर इनका जो वैकेंसी कोड है ninety oblique twenty three, nurse grade A, New Delhi municipal council के अंतर्गत ये रहेगा। ग्रुप बी का पोस्ट है, यूआर के लिए 37 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 26, एससी के लिए 11, एसटी के लिए 6 और ईडब्ल्यूएस के लिए 10। टोटल 90 पोस्ट इन्होंने पब्लिश किया है। तो आइए <clears throat> हम इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। जैसा कि हमने पहले ही आपको बताया कि लास्ट जो closing date है आपका 20/12/2023 है, 20 दिसंबर 2023 रात्रि ग्यारह उनसठ तक आप भर सकते हैं।
उसके बाद जब आप अप्लाई कर देंगे उसके बाद इन्होंने एक इंस्ट्रक्शन दिया है, कैंडिडेट्स is advice, candidate को सूचित किया जाता है कि वो बोर्ड का जो वेबसाइट है वो रेगुलर बेस पर विजिट करते रहें ताकि कोई भी अपडेट हो। आप अप्लाई कर दिए उसके बाद आपके एग्जाम्स कब होंगे, उसका हॉल टिकट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, ए टू जेड जो भी अपडेट्स रहते हैं रिक्रूटमेंट्स के संबंधित वो आपको वेबसाइट पर ही उपलब्ध कराया जाएगा। आइए तो हम बात करते हैं दोस्तों। बात करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारा प्रयास रहता है कि कोई भी रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो पब्लिश किया जाता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी भी डिपार्टमेंट में, किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत, हम लोगों का प्रयास रहता है कि सबसे पहले उसकी वेरिफिकेशन की जाए कि जो नोटिफिकेशन है वो ऑथेंटिक है कि नहीं। तो हम जो ऑथेंटिक नोटिफिकेशन रहते हैं उसी को आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करते हैं कि कोई भी बच्चा, कोई भी कैंडिडेट मिसगाइड ना हो, कहीं गलत इन्फॉर्मेशन, गलत रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन को अप्लाई करके अपने करियर को दांव पे ना लगाए, उसका करियर खराब ना हो। तो हमेशा ही इस बात का हम लोग श्योरिटी करते हैं 99.9% कि कोई गलत रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, कोई फॉल्स या फर्जी रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन हम आप लोगों के समक्ष ना प्रस्तुत करें। तो इस बात को लेकर श्योर रहा करिए कि the nursing academy आपको जेन्युइन नोटिफिकेशन ही आप लोगों को, आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करता है। चलिए, post code ninety oblique twenty three के बारे में हम बात कर रहे थे। पोस्ट का नाम है Nurse Grade-I। ये जो डिपार्टमेंट है न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल काउंसिल का है। इसका रेफरेंस नंबर भी इन्होंने दिया है। आप वैकेंसी का डिटेल्स भी मैं बता दिया हूँ कि यूआर के लिए थर्टी सेवन है, ओबीसी के लिए ट्वेंटी सिक्स है, एससी के लिए इलेवन है, एसटी के लिए सिक्स है, ईडब्ल्यूएस के लिए टेन, टोटल नाइन्टी वैकेंसी है। पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी में भी तीन वैकेंसियां हैं, तीन और इसमें एक, चार, टोटल चार वैकेंसियां हैं। आइए हम बात करते हैं कि क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो मेन होता है वो क्या है। तो पहला है कि मैट्रिक आप होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, इंस्टीट्यूशन से या उसके इक्विवेलेंट, मैट्रिक या उसके इक्विवेलेंट किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन या बोर्ड से होना चाहिए। दूसरा, आपके पास जीएनएम का डिप्लोमा होना चाहिए, मिनिमम जीएनएम डिप्लोमा होना चाहिए और उसके बाद कैंडिडेट, कैंडिडेट किसी भी मान्यता प्राप्त नर्सेज रजिस्ट्रेशन काउंसिल से, आप किसी भी स्टेट के नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल से रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो ये तीन चीज़ें होनी चाहिए आपके पास। मिनिमम जीएनएम होना चाहिए, बीएससी नर्सिंग है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं। और उसके बाद आप रजिस्टर्ड होना चाहिए किसी भी नर्सिंग काउंसिल में। कोई डिजायरेबल नहीं है, एक्सपीरियंस कोई नहीं है। आप फ्रेशर्स हैं, फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम पे स्केल की बात करें दोस्तों, बहुत ही अच्छा पे स्केल है, लेवल सेवन का पे स्केल है। टोटल आप देख सकते हैं फोर्टी फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड आपका बेसिक स्टार्टिंग होगा और उसके बाद जो भी डीए रहेगा वो आपको मिलेगा और उसके बाद उसके साथ जो भी अलाउंसेज रहेंगे वो आपको मिलेंगे। तो मैं अप्रॉक्स बता दूं कि आपको sixty five to seventy thousand rupees per month यहाँ पर मिलने वाला है। अगर एज क्राइटेरिया की बात करें तो minimum eight eighteen years, maximum thirty two years के जो कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने contractual employee of same department means NCT जो दिल्ली जिस डिपार्टमेंट के लिए आया है उसके लिए है कि जो भी कैंडिडेट 180 वर्किंग डेज तक सेम डिपार्टमेंट में काम किए हैं उनको पाँच साल की छूट दी जाएगी और उसका रेफरेंस ये सर्कुलर नंबर इन्होंने ये मेंशन किया है। तो ये मोटी मोटी चीज़ें हो गई, आप देख सकते हैं। <clears throat> इसके अलावा एज जो लिमिट है इसमें हर कैटेगरी के लिए जो, जो गवर्नमेंट का प्रोसीजर है जो है उसके तहत हमको आयु में छूट छूट भी है, तो वो आगे हमें दिखाया गया है। आइए उसके बाद हम जो इम्पोर्टेंट कुछ सूचनाएं हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। आपका फ़ी पेमेंट क्या रहेगा, आपका एग्जामिनेशन का प्रोसीजर क्या है, क्या कौन कौन से टॉपिक कवर होंगे, आइए देखते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फर्स्ट नंबर इन्होंने दिया है कि the candidate must be a citizen of India, आपको भारत का नागरिक होना जरूरी है। The candidate must be eligible in terms of age, मैंने बता दिया कि आपका एज क्या होना चाहिए, एजुकेशनल qualification क्या होना चाहिए, एक्सपीरियंस आप लोग के लिए कोई नहीं है, तो मेन है आपका एज और एजुकेशनल qualification मिनिमम आपके पास होना चाहिए। तो एजुकेशनल qualification, एज, एक्सपीरियंस जो मांगा गया है वह उसका कट ऑफ डेट है बीस बारह दो हज़ार तेईस। जो भी क्वालिफिकेशन जो भी एज का है उसका कट ऑफ डेट बीस बारह दो हज़ार तेईस तक काउंट होगा। आपको अप्लाई कैसे करना है हमने वेबसाइट बता दी आपको कि ये वेबसाइट है, यहाँ पर जाइए, वेबसाइट पर पूरा डिटेल्स दिया गया है, उसका नोटिफिकेशन भी आप वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, गो थ्रू कर सकते हैं। उसके अलावा ये नोटिफिकेशन मैं टेलीग्राम अपने ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा इसका, आप वहाँ पर भी जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो <clears throat> आप जो मेन मेन है और हमने डेट बता दिया कि कब से कब तक आप भर सकते हैं। केवल ऑनलाइन मोड ही आपका स्वीकार किया जाएगा और अन्य किसी मोड से अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी हंड्रेड रुपीज़ है केवल, जो ऑनलाइन मोड द्वारा आपको करना है। Women candidate and candidate belong to S C, S T, P W B D, ex serviceman category, उनके लिए कोई भी फीस नहीं है। तो जो भी महिला अभ्यर्थी हैं, फीमेल हैं, उनके लिए कोई फीस नहीं है। अब आइए हम बात करते हैं एग्जामिनेशन का स्कीम का क्या है। तो आप देख सकते हैं टायर वन टायर टेक्निकल, तो आप आपका पोस्ट कोड है नाइन्टी अब्लिक ट्वेंटी थ्री। तो ये टायर वन एग्ज़ाम का है, टू आवर्स का होगा, टोटल दो सौ क्वेश्चंस होंगे दो सौ मार्क्स के। तो इसमें क्या क्या कवर होगा आप सेक्शन ये देख सकते हैं, दो सेक्शन में बटा होगा। MCQ means objective type questions रहेंगे जो जनरल अवेयर से रहेंगे, general intelligence and reasoning ability.
उसके बाद अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी के रहेंगे, test of Hindi knowledge, test of Hindi knowledge and comprehension, test of English language and comprehension, means Hindi और इंग्लिश दोनों भाषाओं का आपका टेस्ट लिया जाएगा। उसके अलावा जनरल अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस और अर्थमेटिकल इंटेलिजेंस, ये क्वेश्चंस रहेंगे जो 20-20 मार्क्स के हर सेक्शन से रहेंगे। तो आपका टोटल पाँच है तो हंड्रेड का हो गया। उसके बाद जो सेक्शन बी रहेगा, objective type question MCQ on the subject concern as per the qualification of the post. तो दूसरा जो रहेगा पार्ट आपका सेक्शन बी में आपके सब्जेक्टिव रहेंगे। सब्जेक्टिव मीन्स आपके नर्सिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, सौ क्वेश्चंस रहेंगे, सौ मार्क्स के रहेंगे। तो इस प्रकार से आपका दो सौ नंबर का वो क्वेश्चंस हो जाएंगे, दो सौ नंबर के। ये मेन मेन चीज़ें होंगे। उसके बाद इन्होंने बहुत सारे डायरेक्शन जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट्स के जो रहते हैं वो उसके तहत है, तो आप देख सक देख सकते हैं। इसका एज रिलैक्सेशन की हम बात कर लेते हैं। Age relaxation S C S T group B और सी के लिए फाइव इयर्स है, ओबीसी के लिए थ्री इयर्स है, P W B D candidates के लिए टेन इयर्स है। जो पी डब्ल्यू बी डी और S C S T candidate हैं उनको एडिशनल फिफ्टीन ईयर्स और ओबीसी के लिए थर्टीन ईयर्स का दिया गया है। तो ये मेन मेन चीज़ें हो गई जो मैंने आपको कवर कर दिया। बाकी जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, जो चाहते हैं वहाँ पर दिल्ली में रह के सर्विस करना, अच्छा पेमेंट है, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर आप लोगों की इसके अलावा कोई क्वेरी है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने क्वेरी को रेज कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी अपने क्वेरी को रख सकते हैं। हमारा पूरा भरसक प्रयास रहेगा कि आप लोगों के क्वेरी का सोल्यूशन दिया जाए, जो भी समाधान है नोटिफिकेशन के तहत आप लोगों को उपलब्ध कराया जाए। आशा करता हूँ हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, हमारा ये रिक्रूटमेंट नोटिस आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बने रहिए हमारे साथ the nursing academy YouTube channel पर। Thank you.